ये देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने 26 फंदे लिए हैं, 21 फंदे 7 के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस 5 फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं, 3 फंदे साइड में डिज़ाइन को इक्वल करने के लिए और 2 फंदे स्टिच के होंगे और नीचे से बेस देने के लिए 2 रॉ उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रॉ है और राइट साइड है। ये देखिए एज स्लिप कर लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, यहाँ से रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे और 3 फंदे उल्टे बनाएंगे, 1 2 3, धागा पीछे करेंगे, 4 फंदे सीधे बना लेंगे, 1 2 3 4। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने 3 फंदे उल्टे बनाए, 4 फंदे सीधे। ये हमारा 7 फंदों का पैटर्न है। ये देखिए 1 2 3 4 5 6 7। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे और 3 फंदे उल्टे बनाएंगे, 1 2 3, धागा पीछे, 4 फंदे सीधे, 1 2 3 4, धागा आगे, फिर से 3 फंदे उल्टे, 1 2 3, धागा पीछे, 4 फंदे सीधे, 1 2 3 4, धागा आगे, लास्ट में 3 फंदे उल्टे बनाएंगे, 1 2 3, ऐसे सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है। सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड। इस रॉ में जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे। ऐसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे, 3 फंदे सीधे, 1 2 3, धागा आगे, 4 फंदे उल्टे, 1 2 3 4, धागा पीछे, 3 फंदे सीधे, 1 2 3 4 फंदे उल्टे, 1 2 3 4, 3 फंदे सीधे, 1 2 3 4 फंदे उल्टे, 1 2 3 4, लास्ट में 3 फंदे सीधे, 1 2 3, स्टिच उल्टा बनाएंगे। अब देखिए row third right side, stitch slip करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, 3 फंदे उल्टे बनाएंगे, 1 2 3, धागा पीछे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास 4 फंदे सीधे हैं, एक फंदा सीधा बनाएंगे, 2 फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा सीधा बना लेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने 3 फंदे उल्टे बनाए, एक फंदा सीधा बुना, 2 फंदे स्लिप किए, फिर से एक फंदा सीधा बुना, फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, 3 फंदे उल्टे, 1 2 थ्री। धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। धागा आगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, दो फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएंगे। धागा आगे, लास्ट में तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, एस सीधा बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड। जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा आगे। अब देखिए एक फंदा उल्टा, जो फंदे हमने स्लिप किए थे उनको फिर से दो फंदों को स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा है उल्टा बना लेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। फिर से इसे रिपीट करेंगे। धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बना लेंगे। धागा पीछे फिर से वन टू थ्री, धागा आगे, एक फंदा उल्टा, दो फंदे पर्ल वाइज स्लिप करेंगे, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। धागा पीछे, लास्ट में तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। रो फोर कंप्लीट हो गई है। अब देखिए row five right side, S stitch slip कर लेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, वन टू थ्री, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास फोर फंदे सीधे हैं। अब दो फंदे लेंगे और इसको राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट करेंगे, यानी कि इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे। फ्रंट लूप से एक फंदा आगे लेकर जाएंगे, बैक लूप से एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदों को सीधा बना लेंगे, वन टू। अब दो फंदे इनको हम राइट टू लेफ्ट यानी कि इस तरफ को ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से एक फंदा आगे लाएंगे, फ्रंट लूप से एक फंदा पीछे लेकर जाएंगे और दोनों फंदे सीधा बुन लेंगे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने तीन फंदे उल्टे बनाए, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट के और सीधे बुने, दो फंदे राइट टू लेफ्ट ट्विस्ट के और सीधे बनाए। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, धागा पीछे, दो फंदे लेफ्ट टू राइट ट्विस्ट करेंगे। चाहे आप इनको उतार कर कर लीजिए, चाहे ऐसे भी कर सकती हैं। फ्रंट लूप से पहले सेकंड फंदा सीधा बनाएंगे, फिर फ्रंट लूप से ही फर्स्ट फंदा सीधा बुनेंगे।
अब बैक लूप से सेकंड फंदा पहले सीधा बना लेंगे, फिर फ्रंट लूप से फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे। ये देखिए, चाहे आप ऐसे बनाइए चाहे ऐसे, जिस तरह से भी आपको इजी लगे वैसे ही आप बना सकते हैं। फिर धागा आगे करेंगे, फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, तीन फंदे उल्टे बना लेंगे, टू थ्री, धागा पीछे, आगे की साइड से पहले सेकंड फंदा सीधा, फिर फर्स्ट फंदा सीधा बनाएंगे। अब बैक लूप से पहले सेकंड फंदा सीधा, फिर फर्स्ट फंदा सीधा बना लेंगे। धागा आगे करेंगे, लास्ट में वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई है। Six row wrong side, ऐसे स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब देखिए तीन फंदे सीधे बनाएंगे, वन टू थ्री, धागा आगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर। ये देखिए फिर से तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, धागा आगे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, तीन फंदे सीधे, फोर फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, तीन फंदे सीधे, एस उल्टा बना लेंगे। ये देखिए, ये देखिए रॉ सिक्स कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे। ये देखिए एस टी स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, दो फंदे उल्टे बनाएंगे, सॉरी तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, धागा पीछे, फोर फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर। यहाँ से यहाँ तक हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया है। फिर से इसे रिपीट करेंगे, धागा आगे, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे, फोर फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, फोर फंदे सीधे, वन टू थ्री फोर, धागा आगे, वन टू थ्री, तीन फंदे उल्टे, ऐसे सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार हम इसकी one two six row repeat करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड, बहुत ही प्यारा सा पैटर्न है। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, gents half sweater full sweater में डाल सकते हैं। इसे आप कैप में भी अप्लाई कर सकती हैं। और फ्रेंड अगर आप ये बॉर्डर सीखना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप सीख सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा video अच्छा लगा तो मेरे channel को like share and subscribe करना मत भूलें। तो मिलते हैं अगले video में। Thank you friend.